किसी भी कंपनी के ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करने के लिए हमें आवश्यकता होती है एक अकाउंटिंग एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर की, फिर वो चाहे टैली हो, बिजी हो या कोई अदर एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। इन सभी एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर्स के अंदर हमें Ledger क्रिएट करना होता है, यानी एक Ledger बनाना पड़ता है। अब Ledger बेसिकली हमारा एक स्मॉल अकाउंट होता है, यानी जिस भी पर्सन से हम कोई भी वस्तु खरीदते हैं या बेचते हैं या किसी भी तरह की कोई भी ट्रांजेक्शन्स करते हैं या हमने किसी भी तरीके का कोई भी एक्सपेंस या फिर कोई पेमेंट रिसीव की होती है, तो उन सभी का लेजर्स हमें अपनी टैली के अंदर बनाना होता है। एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए हमने मोहन को दस हज़ार रुपये की पेमेंट की। अगर हमने मोहन को दस हज़ार रुपये की पेमेंट की है तो इसका मतलब ज़रूर हमने मोहन से कोई ना कोई वस्तु खरीदी होगी या तो कोई ना कोई सेवा हमने उससे ली होगी। तो इसके लिए हमें मोहन का एक अकाउंट क्रिएट करना होगा अपनी टैली के अंदर और इसके बाद उसे अंडर ऑफ डालना होगा सन्ड्री क्रेडिटर, यानी मोहन से अगर हम कोई वस्तु परचेज करते हैं या कोई भी सर्विस परचेज करते हैं तो दोनों ही सिचुएशन में हमें उसे पैसे देने होते हैं। तो उस हिसाब से मोहन का हमें एक अकाउंट क्रिएट करना पड़ेगा अपनी टैली के अंदर और उसे अंडर ऑफ डालना होगा सन्ड्री क्रेडिटर यानी देनदार। अब जब भी हम अपनी टैली के अंदर मोहन के नाम से कोई भी ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड करेंगे तो ऑटोमेटिकली टैली हमें डेबिट कर देगा और मोहन को क्रेडिट कर देगा, क्योंकि हमने मोहन के नाम से अपनी टैली के अंदर एक Ledger क्रिएट किया हुआ है जिसे हमने बताया हुआ है कि वो हमारे लिए सन्ड्री क्रेडिटर है, यानी हमारा देनदार है। इसी तरह से जैसे मान लीजिए हमने कमल को कोई वस्तु बेची है तो कमल का हम अपने टैली में एक Ledger क्रिएट करेंगे और उसे अंडर ऑफ डाल देंगे सन्ड्री डेबिटर। अब इस हिसाब से जब भी हम कमल की कोई ट्रांजैक्शन अपनी टैली के अंदर करेंगे तो टैली कमल को हमेशा डेबिट कर देगा और हमें क्रेडिट कर देगा, क्योंकि हमने उसे अंडर ऑफ सन्ड्री डेबिटर डाला हुआ है, यानी वो एक तरीके से हमारा कस्टमर है और हमने उसे कोई ना कोई वस्तु या कोई ना कोई सेवा बेची है, इस वजह से वो हमें क्रेडिट कर देगा। तो चलिए अब इसे हम प्रैक्टिकल तरह से समझते हैं कि आप Ledger किस तरीके से क्रिएट कर सकते हैं अपनी टैली के अंदर और किस तरह से आप इसे डिलीट कर सकते हैं और या फिर किस तरीके से आप इसमें किसी तरह का कोई भी चेंजेस कर सकते हैं। दोस्तों, Ledger को क्रिएट करने के लिए सबसे पहले आपको एक कंपनी क्रिएट करनी होगी और कंपनी किस तरीके से क्रिएट की जाती है इसके बारे में मैं पहले भी वीडियो बना चुका हूँ। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो मैं लिंक के डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक दे दूंगा या तो फिर मैं आई बटन पर इसका आपको लिंक दे दूंगा, आप वहां से डायरेक्टली जा करके इसे चेक कर सकते हैं। अब Ledger क्रिएट करने के लिए सबसे पहले हमें जाना होगा क्रिएट वाले ऑप्शन पर। क्रिएट पर जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे सेकेंड नंबर पर आपको Ledger का एक ऑप्शन दिखाई देगा। तो यहाँ से हम Ledger को सिलेक्ट करेंगे। Ledger को सिलेक्ट करने के बाद जैसे आप यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे तो आप देखेंगे आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर ऊपर आप देखेंगे नेम की जगह पर आपको यहाँ पर Ledger टाइप करना होगा, यानी जिस चीज़ का आप Ledger यहाँ पर क्रिएट कर रहे हैं वो आपको यहाँ पर टाइप करना होगा।
दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे हमने कुछ यहाँ पर लेजर्स लिखे हुए हैं, जिन लेजर्स में से हम कुछ लेजर को क्रिएट करके आपको बताएंगे। जैसे हम सबसे पहले लेजर्स की बात करें अकॉर्ड इनकम की, तो बेसिकली ये जो लेजर होता है वो हमारा करंट एसेट्स होता है। करंट एसेट्स का मतलब ये है कि जो हमारी अकॉर्ड इनकम है यानी हमारी जो जमा पूंजी है वो हमारी करंट एसेट्स होती है। अब बेसिकली डिपेंड करता है आपकी कंपनी कि आपकी कंपनी किस चीज़ में डील करती है और वहाँ पर आपको किन किन लेजर्स की ज़रूरत पड़ती है। जैसे अगर हम बात करें यहाँ पर एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंस की, तो यहाँ पर आप देखेंगे एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंस हमारा जो है वो यहाँ पर इनडायरेक्ट एक्सपेंस है। अब मान लीजिए आपकी जो कंपनी है वो एडवर्टाइजमेंट का ही कार्य करती है, तो उस सिचुएशन में आपका जो एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंस होगा वो यहाँ पर एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंस की जगह यहाँ पर एडवर्टाइजमेंट इनकम हो जाएगा और ये आपकी इनडायरेक्ट इनकम हो जाएगी। तो डिपेंड करता है आपकी कंपनी किस चीज़ की है और किस चीज़ में डील करती है, उस बेस पर आपको अपनी कंपनी के लेजर्स क्रिएट करने होते हैं। तो जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर पहले लेजर को सिलेक्ट करते हैं, यहाँ से हम इसको कंट्रोल सी करके कॉपी कर लेते हैं और उसके बाद चले जाते हैं टैली पर। यहाँ पर मान लीजिए हमने इस लेजर को टाइप कर लिया या फिर आप पेस्ट भी कर सकते हैं, और जैसे ही आप यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर आपके सामने अंडर का एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा। तो अंडर में आप यहाँ पर डाल सकते हैं कि आपका ये जो टाइप है वो किस चीज़ का लेजर है, यानी किस टाइप का लेजर है। तो बेसिकली अकॉर्ड इनकम जो थी हमारी वो हमारी करंट एसेट्स थी, तो यहाँ पर हम सी टाइप करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं सी से रिलेटेड जितने भी आपके ग्रुप्स हैं वो आपको यहाँ पे दिखाई दे जाएंगे। तो यहाँ पर हमारा जो ये करंट एसेट्स है हम यहाँ पर इसे सिलेक्ट करेंगे। तो करंट एसेट्स को जैसे हम यहाँ पर क्लिक करके एंटर प्रेस करेंगे तो आप देखेंगे ये हमारी करंट एसेट्स बन चुकी है। इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपको स्टेट की डिटेल आपसे पूछ रहा है, तो यहाँ पर अगर आप इसे जीएसटी के अंडर रखना चाहते हैं तो यहाँ पर आप जीएसटी को सिलेक्ट कर सकते हैं। तो बेसिकली हम यहाँ पर इसे जीएसटी के अंदर नहीं रखेंगे, तो नॉट एप्लीकेबल करके हम यहाँ पर आगे बढ़ जाएंगे। इसके बाद आप यहाँ पर इसका मेलिंग एड्रेस या नाम यहाँ पर फिल कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको इस लेजर के अंदर इन सभी इन्फॉर्मेशन को फिल करने की कोई ज़रूरत नहीं होती। तो यहाँ पर हम इसे एंटर करके नीचे आ जाएंगे। यहाँ पर अपना स्टेट सेलेक्ट कर लीजिए, पिन कोड डालना है तो डाल दीजिए, अदरवाइज आप इसे स्किप कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप बैंक डिटेल्स वगैरह फिल करना चाहें तो फिल कर सकते हैं, वैसे यहाँ पर इसकी भी ज़रूरत नहीं होती। यहाँ पर आप एंटर करके इसे यहाँ पर सेव कर दीजिए। सेव करने के बाद आप यहाँ पर दूसरा लेजर क्रिएट कर सकते हैं। हम यहाँ पर एक और लेजर क्रिएट करके दिखाते हैं आपको। मान लीजिए हमने यहाँ पर बैड डेब्ट्स को सिलेक्ट किया और बैड डेब्ट्स का हम एक लेजर यहाँ पे क्रिएट करते हैं। अब बैड डेब्ट्स को आप देखेंगे जो हमारा बैड डेब्ट्स है वो हमारा इनडायरेक्ट एक्सपेंस है। अब बैड डेब्ट्स बेसिकली होता क्या है, जैसे मान लीजिए आपने किसी को कोई पेमेंट की या फिर कोई प्रोडक्ट सेल किया और उसने आपको पैसे नहीं दिए, तो उस सिचुएशन में आप इसे बैड डेब्ट्स में दिखा सकते हैं, यानी आपका जो पैसा था अगर डूब गया है तो आप इसे बैड डेब्ट्स में डाल सकते हैं। तो यहाँ पर हम बैड डेब्ट्स का एक लेजर क्रिएट करेंगे। टैली के अंदर आने के बाद यहाँ पर हम बैड डेब्ट्स को टाइप कर लेते हैं और उसके बाद यहाँ पर हम एंटर करके इसे डाल देंगे इनडायरेक्ट एक्सपेंस। I N जैसे आप डालेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर I N से रिलेटेड काफी सारे लेजर्स के ग्रुप्स आपको दिखाई दे जाएंगे। तो ये बेसिकली हमारा इनडायरेक्ट एक्सपेंस है, तो यहाँ पर इसे इनडायरेक्ट एक्सपेंस को सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद इसे एंटर करके यहाँ पर हम सेव करेंगे। अब यहाँ पर आप देखेंगे आपके सामने एक और ऑप्शन पूछ रहा है टाइप ऑफ लेजर। आपका जो लेजर है उसका टाइप क्या है, यानी क्या ये कोई डिस्काउंट है या फिर कोई इनवॉइस राउंडिंग आप इसमें मेथड यूज करना चाहते हो। तो बेसिकली ना तो ये कोई हमारा डिस्काउंट है और ना ही हमारा ये राउंडिंग मेथड हम इसमें यूज करना चाहते हैं।
अब राउंडिंग मेथड बेसिकली होता क्या है, जैसे मान लीजिए आप पॉइंट टू पैसा या पॉइंट थ्री पैसा या पॉइंट फोर्टी फाइव पैसा यूज़ करते हैं तो ये बेसिकली क्या करता है, आपके उस अमाउंट को राउंड फिगर में कन्वर्ट कर देता है। तो इस तरीके से आप राउंडिंग मेथड यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो इसके बारे में भी मैं डिटेल वीडियो बना चुका हूँ, आप जा करके मेरी प्लेलिस्ट में इसे चेक कर सकते हैं। एंटर प्रेस करके जैसे हम नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टेटरी डिटेल्स आपकी यहाँ पर आपको दिखाई दे रही है। यहाँ पर अगर आप जीएसटी को ऐड करना चाहें तो यहाँ पर ऐड कर सकते हैं, हम यहाँ पर इसे नॉट एप्लीकेबल रखेंगे। यहाँ पर भी आप जीएसटी एप्लीकेबल अगर रखना चाहें तो रख सकते हैं, हम इसे एप्लीकेबल रखते हुए नीचे की तरफ आ जाएंगे। और यहाँ पर अगर आप इसमें एचएसएन या सैक कोड का यूज़ करना चाहें तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं। तो हमें बैड डेब्ट्स के अंदर किसी भी एचएसएन या सैक कोड की जरूरत नहीं है, तो यहाँ पर हम इसे एज पर कंपनी ग्रुप को सेलेक्ट करते हुए नीचे की तरफ आ जाएंगे। अब यहाँ पर आप देखेंगे आपका जीएसटी रेट सेट करने का ऑप्शन आ गया। तो यहाँ पर हमें किसी भी तरीके का कोई भी टैक्स यहाँ पर ऐड नहीं करना, तो हम यहाँ पर इसे एंटर करके नीचे आ जाएंगे। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका टाइप ऑफ सप्लाई पूछ रहा है कि टाइप ऑफ सप्लाई क्या है, सर्विस है या गुड्स है, यानी आपने गुड्स बेचा था या सर्विस बेचा था, या दोनों में से ही कंपनी आपकी जिस चीज़ में डील करती है तो आप इसे सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मान लीजिए हमारी जो कंपनी है वो गुड्स करती है, तो हम यहाँ पर गुड्स को सेलेक्ट कर सकते हैं। और उसके बाद आप इसे यहाँ पर बैंक डिटेल्स को जरूरत नहीं है आप इसे यहाँ पर प्रोवाइड करने की, अगर आप चाहें तो प्रोवाइड कर सकते हैं, बाकी हम यहाँ पर एंटर करके इसे यहाँ पे सेव कर देंगे। तो इस तरीके से आप लेजर्स यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। अब जैसे मान लीजिए मैं आपको दो पार्टीज के लेजर्स भी क्रिएट करके बता देता हूँ। जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर टाइप किया अमन इंडस्ट्री। जैसे मान लीजिए अगर अमन से हम कोई भी माल खरीदते हैं तो वो हमारा सन्ड्री क्रेडिटर होगा, यानी कि हमारा देनदार होगा। तो यहाँ पर हम टाइप करेंगे एस, और एस टाइप करने के बाद आप यहाँ पर सन्ड्री क्रेडिटर को सेलेक्ट कर सकते हैं। सेलेक्ट करने के बाद आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर maintain balance bill by bill का एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा। इसे हमेशा आपको येस रखना है। ये होता क्या है इसके बारे में भी मैं वीडियो बना चुका हूँ, आप हमारी प्लेलिस्ट में जाकर के इसको देख सकते हैं। नीचे की तरफ आप देखेंगे आपको एक और ऑप्शन दिखाई देगा check for credit days during voucher entry. तो आप इसे अगर येस करना चाहें तो कर सकते हैं, बाकी हम इसे नो रख करके यहाँ पर आगे बढ़ जाएंगे। तो यहाँ पर आप अपने सन्ड्री क्रेडिटर का कोई भी एड्रेस वगैरह फिल करना चाहें तो यहाँ पर प्रॉपरली आप उसका एड्रेस यहाँ पर फिल कर दीजिए। तो एग्जाम्पल के लिए हम यहाँ पर एक एड्रेस फिल कर लेते हैं। तो एड्रेस फिल करने के बाद यहाँ पर अपना स्टेट सेलेक्ट कर लीजिए। अगर आपकी जो पार्टी है जिससे आप माल खरीदते हैं अगर वो सेम स्टेट का है यानी दिल्ली का ही है तो आप यहाँ पर दिल्ली सेलेक्ट कर सकते हैं, और अगर वो अदर स्टेट का है तो यहाँ पर उस स्टेट को यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद आप देखेंगे प्रोवाइड बैंक डिटेल्स का एक ऑप्शन आपको यहाँ पे दिखाई देगा। तो आप इस पार्टी को किस तरीके से पेमेंट करते हैं उसका मोड आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर जैसे आप येस करेंगे तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारे मोड्स दिखाई देंगे कि आप किस तरीके से फंड ट्रांसफर करते हैं, उसकी डिटेल्स को आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं। मान लीजिए हमने चेक ले लिया, चेक लेने के बाद अकाउंट पेबल में हम यहाँ पर सेट कर देंगे इसे, और इसके बाद आप अपने सन्ड्री क्रेडिटर का यहाँ पर पैन नंबर टाइप कर सकते हैं। तो मान लीजिए हम यहाँ पर टाइप कर देते हैं। एग्जाम्पल के लिए हमने यहाँ पर एक पैन नंबर रैंडमली टाइप कर दिया है। इसके बाद हम एंटर प्रेस करके नीचे आ जाएंगे। यहाँ पर आप बता सकते हैं कि आपका जो क्रेडिटर है उसका टाइप क्या है, यानी वो कंपोजिशन है, अननोन पर्सन है, या रेगुलरली आप उससे ट्रांजेक्शन्स करते रहते हैं, या फिर अनरजिस्टर्ड है। तो यहाँ पर आप किसी भी टाइप को सिलेक्ट कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर रेगुलर को सिलेक्ट करके यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे और उसके बाद अगर आपके सन्ड्री क्रेडिटर के पास जीएसटी नंबर है तो आप यहाँ पर उसका जीएसटी नंबर फिल कर दीजिए। तो यहाँ पर हम रैंडमली कोई भी जीएसटी नंबर फिल कर देते हैं। फिल करने के बाद जैसे हम एंटर प्रेस करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको एक और ऑप्शन दिखाई देगा Set alter additional GST detail, यानी आप यहाँ पर एडिशनल डिटेल्स फिल करना चाहते हैं जीएसटी का, तो यहाँ पर आप इसे येस कर सकते हैं। येस करने के बाद जैसे आप यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एडिशनल डिटेल्स के अंदर आप यहाँ पर स्टेट को सिलेक्ट कर सकते हैं और इसके बाद यहाँ पर आप ट्रांसपोर्टर को सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मान लीजिए हम यहाँ पर इसे येस करेंगे। येस करने के बाद आप देखेंगे ट्रांसपोर्ट आईडी जो है वो यहाँ पर अपने आप फिल हो जाएगी, यानी जो भी इसकी जीएसटी आईडी है वो यहाँ पर बाय डिफॉल्ट फिल हो जाएगी। इसके बाद आपको यहाँ पर एंटर प्रेस करना है। एंटर प्रेस करने के बाद आप यहाँ पर इसे एंटर एंटर करके सेव कर दीजिए। तो इस तरीके से आप अपनी क्वालिटी का Ledger क्रिएट कर सकते हैं। अगर वो सेंडी क्रेडिटर है यानी देनदार है तो देनदार का आप इस तरीके से क्रिएट कर सकते हैं, और अगर कोई लेनदार है तो लेनदार के लिए आप अंडर ऑफ सेंडी डेबिटर डाल करके बाकी पूरी डिटेल इसी तरीके से फिल कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप टैली में लेजर्स क्रिएट कर सकते हैं। अब मैं आपको बताता हूं कि अगर मान लीजिए आप कोई एंट्री पास कर रहे हैं और एंट्री पास करते समय आपको वहां पर किसी Ledger को क्रिएट करने की जरूरत पड़ती है, तो क्या आपको वापस से यहाँ पर आकर के Ledger क्रिएट करना पड़ेगा? तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, स्केप करके सीधे बाहर जाना है। बाहर जाने के बाद आपको वाउचर्स में आना है। तो मान लीजिए अगर मैं किसी कस्टमर से कोई भी पैसा रिसीव कर रहा हूँ या कोई भी ट्रांजैक्शन कर रहा हूँ और मुझे उसके Ledger की यहाँ पर ज़रूरत पड़ती है और उसका हमने Ledger यहाँ पर क्रिएट नहीं किया हुआ है, तो आप डायरेक्टली उस Ledger को कैसे यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं। तो उसके लिए आप सीधे वाउचर्स में आइए। वाउचर्स में आने के बाद यहाँ पर मान लीजिए हमने मोड सेलेक्ट कर लिया कैश की, कैश के थ्रू हम पेमेंट रिसीव कर रहे हैं और यहाँ पर आपको टाइप करना है ऑल्ट सी, और या तो फिर आप स्पेस दबा करके यहाँ पर देख सकते हैं आपको क्रिएट का एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा। इस पर डायरेक्टली आप यहाँ पर क्लिक करके भी Ledger को क्रिएट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम बेसिकली यूज करेंगे ऑल्ट प्लस सी का। ऑल्ट सी करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपको Ledger का ऑप्शन दिखाई दे जाएगा। आप यहाँ पर पार्टी का Ledger क्रिएट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर टाइप कर देते हैं कमल कॉर्पोरेशन। अब इसे हम अंडर डाल देते हैं सेंडी डेबिटर के, क्योंकि हम क्रेडिटर से कभी भी पैसा रिसीव नहीं करते हैं, सेंडी डेबिटर से हमेशा हम पैसा रिसीव करते हैं, यानी कि हम कस्टमर से हमेशा पैसा रिसीव करते हैं। तो यहाँ पर हम सेंडी डेबिटर के अंदर डालेंगे और यहाँ पर जिस तरीके से मैंने सेंडी क्रेडिटर की डिटेल्स फिल करी थी, आप उसी तरीके से यहाँ पर इसकी सभी डिटेल्स को फिल कर सकते हैं। हम इसके अंदर कोई भी डिटेल्स यहाँ पर फिल नहीं कर रहे हैं। आपको सिंपल यहाँ पर एंटर एंटर करके यहाँ पर सारी डिटेल्स फिल करके सेव कर देना है। तो इस तरीके से आप यहाँ पर Ledger क्रिएट कर सकते हैं ऑन the spot. अगर आप किसी भी जगह पर कोई भी Ledger क्रिएट करना चाहते हैं या तो कोई ग्रुप क्रिएट करना चाहते हैं या कोई स्टॉक क्रिएट करना चाहते हैं, तो डायरेक्टली आप ऑल्ट सी की मदद से इसको यूज़ कर सकते हैं। और अब हम बात करते हैं कि अगर आप अपने लेजर्स को देखना चाहते हैं कि आपने कितने लेजर्स अपनी कंपनी में क्रिएट कर रखे हैं, तो उसके लिए आपको जाना है यहाँ पर डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स के अंदर और यहाँ से आपको सेलेक्ट करना है अकाउंट्स बुक। अकाउंट बुक को सेलेक्ट करने के बाद जैसे ही आप यहाँ पर लेजर्स पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपने जितने भी लेजर्स यहाँ पे क्रिएट कर रखे हैं वो सभी लेजर्स आपको यहाँ पे दिखाई दे जाएंगे। यहाँ पर आप देखेंगे प्रॉफिट एंड लॉस का Ledger और एक कैश का Ledger जो होता है वो बाय डिफॉल्ट बना होता है, यानी जब भी आप कंपनी क्रिएट करते हैं तो ये दोनों ही Ledger अपने आप बन जाते हैं, इसको आपको बनाने की ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा अगर आप इनमें से किसी भी Ledger को डिलीट करना चाहते हैं या तो फिर किसी भी Ledger में आप कोई भी चेंजेस करना चाहते हैं तो वो आप कैसे कर सकते हैं, तो इसके लिए आप स्केप करके बाहर आ जाइए।
बाहर आने के बाद यहाँ पर आपको आना है गेटवे ऑफ टैली पर और यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है अल्टर। अल्टर को जैसे आप सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा Ledger का एक ऑप्शन, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आप देखेंगे आपके सभी लेजर्स यहाँ पर भी आपको दिखाई दे रहे हैं। मान लीजिए हम यहाँ पर बैड डेट्स में कोई चेंजेस करना चाहते हैं तो हम बैड डेट्स को सिलेक्ट करके यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद आप देखेंगे आपके बैड डेट्स का यहाँ पर Ledger ओपन हो जाएगा और उसके बाद आप यहाँ पर अगर इसके अंदर किसी तरह की कोई चेंजेस करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप इसे चेंज कर सकते हैं। इनडायरेक्ट एक्सपेंस की जगह अगर आप इसे इनडायरेक्ट इनकम या किसी में भी आप यहाँ पे चेंज करना चाहें तो आसानी से इसे चेंज कर सकते हैं। चेंज करने के बाद अगर आप इसे डिलीट करना चाहते हैं तो यहीं पर ही आपको ऑल्ट के साथ डी दबाना होगा। जैसे भी यहाँ पर ऑल्ट के साथ डी प्रेस करेंगे, जैसे आप यहाँ पर येस पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपका बैड डेट्स का जो Ledger था वो यहाँ से डिलीट हो चुका है। इसके अलावा मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन और देना चाहता हूँ। जैसे मान लीजिए अगर आपने किसी भी Ledger की कोई भी ट्रांजैक्शन यहाँ पर कर रखी है और उसके बाद अगर आप ऑल्टर में जाकर के उसको डिलीट करने की कोशिश करते हैं तो वो Ledger बिल्कुल भी डिलीट नहीं होगा। सबसे पहले आपको वो ट्रांजैक्शन डिलीट करनी होगी और उसके बाद आप इस Ledger को यहाँ से डिलीट कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपनी कंपनी में किसी भी तरीके का कोई भी Ledger क्रिएट कर सकते हैं, उसमें चेंजेस कर सकते हैं, उसको डिलीट कर सकते हैं। इसके अलावा आप देख सकते हैं कि आपके पास कितने लेजर्स यहाँ पर पहले से ही बने हुए हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक, कमेंट, शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।